हेलो एवरीवन, मैं Mamta choursiya और आज मैं आप सभी लोगों के लेके आई हूँ बाजरे की खिचड़ी की सबसे आसान रेसिपी। सर्दियों में बाजरा बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है, तो चलिए आज हम इस खिचड़ी को बनाएंगे और वो भी बहुत आसान तरीके से। देखिए, मैंने बाजरे की खिचड़ी के लिए ये बाजरा ले लिया है, इसके अंदर चावल मिक्स है। तो चलिए इस बाजरे को हम सबसे पहले हम छान लेंगे। तो मैंने छन्नी में लेके ये बाजरा छान लिया है, क्योंकि जब ये बाजरा दिया गया था वो ये कुटा हुआ था और इसके जो छिलके हैं हम छान के अलग कर लेंगे। जब हम छानेंगे तो आप देखेंगे जो नीचे नीचे सारे जो छिलके हैं इसके वो बिल्कुल अलग हो जाएंगे। तो आप देख रहे हैं नीचे जो बिल्कुल छिलके हैं वो अलग हो रहे हैं। तो ऐसे करके हम धीरे धीरे सारा बाजरा हम छान लेंगे। तो बाजरा छानने के बाद अब हम इसमें दो से तीन बार पानी डालकर इसको अच्छे से वॉश करेंगे। तो ये देखिए पानी कितना ऊपर मटमैला है, इसको फिर से हम निकाल के हम दोबारा पानी से इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे। और वॉश करने के बाद इसको हम करीबन आधा घंटा भिगो के रख देंगे। तो ये इसको आधा घंटा भिगो देंगे। बाकी की चीज़ें देखते हैं। तो ये देखिए बाजरा आधा घंटा भीग चुका है और अब मैंने लिया है थोड़े से चावल, आधा छोटी कटोरी, और आधा कटोरी मैंने ली है मूंग दाल, इसको भी मैंने भिगो के रख दिया था दस मिनट के लिए। और ये मैंने लिया है दो से तीन कटोरी हरी मिर्च और ये अदरक, इसको मैंने ग्रेट कर लिया था अदरक को। तो कुकर में मैं अब डालूंगी दो चम्मच Desi ghee। अब Desi ghee को हम गर्म होने देंगे। घी गर्म होने पर एक चम्मच मैं जीरा ऐड करूंगी। इस जीरे को हम ब्राउन कलर का होने देंगे और साथ में ही ऐड कर देंगे हम अदरक और कटी हुई हरी मिर्च। इसको एक बार अच्छे से चला लेंगे। अब हम डालेंगे इसके अंदर जो बाजरा हमने भिगो के रखा हुआ था उसको ऐड कर दूंगी मैं बाजरे को, और साथ में ही मैं ऐड कर दूंगी चावल जो आधा कटोरी मैंने वो भी भिगो के रखा हुआ था। और आधा कटोरी मैं इसमें डाल रही हूँ मूंग की दाल, आप चाहे तो चने की दाल भी ले सकते हैं। तो आधा छोटा चम्मच में हल्दी पाउडर मैंने ऐड किया है और नमक स्वादानुसार। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से एक मिनट हम ऐसे ही भून लेंगे। तो सभी चीज़ों को हम चला लेते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। पानी इसमें मैं एक लीटर ऐड करूंगी, क्योंकि जितनी भी चीज़ें आप डालेंगे उसका तीन गुना आपको ज़्यादा इसमें पानी डालना है, क्योंकि बाजरा, दाल, चावल तीनों ही पानी को अच्छे से सोक करते हैं। अब इसको हम कवर करके मीडियम फ्लेम पे रख देंगे और तीन से चार सीटियाँ हम इसमें आने देंगे। और तीन से चार सीटियाँ आने के बाद अब हम कुकर को खोलेंगे और इसका चेक करेंगे कि ज़्यादा तो मतलब खिचड़ी सूख तो नहीं गई है। तो एक बार हम इसको खोल लेते हैं। तो देखिए बिल्कुल परफेक्ट टेक्सचर है खिचड़ी का, जैसे खिचड़ी का होता है। अब इसको हम एक बार अच्छे से चला लेंगे और इसको हम सर्व करेंगे दही के साथ और Desi ghee के साथ। तो फ्रेंड्स, आपको कैसी लगी खिचड़ी की ये रेसिपी? अगर रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और आने वाली वीडियोस को देखने के लिए नोटिफिकेशन के बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो मिलती हूँ अगली बार किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।